Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम आपके लिए ACCOUNTANCY का लेक्चर नंबर फोर लेके आए हैं। तीन लेक्चर्स में हमने हमारा first topic that is introduction to accountancy and its term complete किया है। उसके हमने आपको MCQ भी प्रोवाइड किए थे। आगे अब हम करने जा रहे हैं लेक्चर नंबर फोर, जिसमें हम पढ़ेंगे रूल्स ऑफ Journalizing। इसके रिलेटेड मैं बता दूं, आपके पंचायत अकाउंट असिस्टेंट, असिस्टेंट के एग्जाम में दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। जिन्होंने एग्जाम दिया था उन्हें पता होगा, आगे हम डिस्कस भी करेंगे वो दो क्वेश्चन। तो रूल्स ऑफ Journalizing है, ये जो टॉपिक है ये आपको फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के जो सिलेबस है उसमें नहीं मिलेगा। एक्चुअली फिर भी हमने ये सिलेबस पढ़ना है क्योंकि आपको पता है ये अकाउंटिंग एक साइकिल है, साइकिल का हर एक पार्ट पढ़ना इंपॉर्टेंट है, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। ये हमें आगे तभी हम जर्नल कर पाएंगे, तभी जर्नल के बाद हम लेजर पे जा पाएंगे, लेजर के बाद हम ट्रायल बैलेंस पर जा पाएंगे। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और जो इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे एंड से कोई भी न्यू वीडियो अपलोड हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। और साथ में डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक प्रोवाइडेड है TELEGRAM का, उधर आप हमें ज्वाइन कर लीजिए, उधर हम आपका क्विज कंडक्ट कराते हैं और साथ में आपको ये पीडीएफ उधर, अ, प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो ये आपकी पीडीएफ, ठीक है, तो ये इसकी मैंने फर्स्ट पार्ट की आपको, अ, पीडीएफ प्रोवाइड कर दी है हमारे TELEGRAM चैनल पे। अब हम आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं रूल्स फॉर Journalizing। तो हमारा टॉपिक स्टार्ट होता है इधर से, टाइप्स ऑफ अकाउंट, ठीक है। रूल्स फॉर Journalizing से पहले हमें उसके टाइप्स पता होने चाहिए, अकाउंट्स के कितने टाइप हैं, ठीक है। अब बड़े से स्टूडेंट कह रहे होंगे सर अकाउंट के दो टाइप्स होते हैं, करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट। लेकिन मैं वो बता दूं वो बैंकिंग सिस्टम में है, हमने इधर अकाउंटिंग सिस्टम से पढ़ना है, वो वाले अकाउंट की बात नहीं हो रही। ये हमने क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स करना होता है। क्लास, अ, जो आपके अकाउंट्स हैं, आपने जो ट्रांसैक्शंस करनी है उसकी क्लासिफिकेशन, उसे बांटना है, ठीक है। तो मैं बता दूं अकाउंट्स के दो टाइप है, पर्सनल अकाउंट, इम्पर्सनल अकाउंट, ठीक है। बड़ी जगह आपको सिर्फ तीन पार्ट्स कराए जाएंगे, लेकिन मैं बता दूं मेन आपका आता है अकाउंट्स के दो टाइप हैं, पर्सनल, इम्पर्सनल। इम्पर्सनल को दो पार्ट में बांटा हुआ है। आपको क्या कराया जाएगा बड़ी जगह, personal account, real account, nominal account. लेकिन आपको पता होना चाहिए जो पर्सनल अकाउंट है वो अलग है और जो रियल और नॉमिनल अकाउंट है वो आपका आता है इम्पर्सनल अकाउंट में, क्योंकि इसके ही रिलेटेड एक MCQ आपको पंचायत अकाउंट असिस्टेंट के एग्जाम में पूछा गया है। मैं बता दूं, जिसका से पेपर पढ़ा वो चेक कर सकता है। क्या था क्वेश्चन, नॉमिनल अकाउंट किसके अंडर आता है, impersonal account, real account, personal, uh, personal account की आर्टिफिशियल, कुछ ऐसा था। तो रियल नॉमिनल अकाउंट आपका आता है इम्पर्सनल अकाउंट के नीचे। तो आपको ये चीज जरूर पता होनी चाहिए कि अकाउंट्स को दो पार्ट में डिवाइड किया, that is personal account and impersonal account. Impersonal को दो में डिवाइड कर दिया, that is real and नॉमिनल। अब इसे ग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेते हैं। अकाउंट को दो टाइप्स हैं, पर्सनल और रियल, जैसे आप देख रहे हो स्क्रीन पे। पर्सनल को तीन में आगे सब डिवाइड कर दिया इन्होंने, किसमें? Natural person, artificial person, representative person और इम्पर्सनल के दो टाइप हैं, रियल और नॉमिनल। बड़ा इजी है, घबराने वाली कोई बात नहीं है, सब कुछ मैं क्लियर करूंगा ये होते कौन से हैं। तो अभी मैंने क्या बताया, पर्सनल अकाउंट, ठीक है। सबसे पहले हम बात क्या करते हैं पर्सनल अकाउंट की। पर्सनल अकाउंट में क्या आता है? पर्सनल अकाउंट में आता है ये इंसान, पर्सन, कोई भी पर्सन, उसे हम कहां पे डालेंगे? Personal account. अब देखो, बिजनेस जो है इंसानों के साथ चलता है, बड़े इंसान होंगे, आपका कोई डेटर होगा, कोई क्रेडिटर होगा, ठीक है, को, कोई फर्म होगी, फर्म में मैं बता दूं तो वो भी पर्सनल है, अभी मैं आपको बताता हूं। तो पर्सनल अकाउंट में कौन आते हैं? पर्सनल अकाउंट में वो आते हैं इंसान। एक आता है नेचुरल पर्सन, नेचुरल पर्सन हो गया Ram account, Shyam account, Shanti account, Mohan account, Rahul account, Rohan account, किसी भी नाम का अकाउंट होगा उसे हम बोलेंगे नेचुरल पर्सन अकाउंट, ठीक है। सेकेंडली, अब आता है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, आप जब अपनी फर्म की रजिस्ट्री कर देते हो वो भी एक पर्सन बन जाता है, लेकिन कौन सा पर्सन बनता है? Artificial person. फॉर एग्जाम्पल, आपका कोई बिजनेस है एबीसी कॉर्पोरेशन, आपका कोई बिजनेस है एबीसी कॉर्पोरेशन, तो ये है आपका आर्टिफिशियल पर्सन। अब ये जो एबीसी कॉर्पोरेशन है ये भी एक इंसान है, लेकिन ये बेचारा खाना नहीं खा रहा, कोई सांस नहीं ले रहा, चल नहीं सकता, बैठ नहीं सकता, बस एक जगह स्टिल है, लेकिन ये अपने नाम पर प्रॉपर्टी जरूर खरीद सकता है। मैं बता दूं, आपकी अगर कोई फर्म है, आपने उसकी कोई रजिस्ट्री करा दी है, आप उसके नाम पे भी कोई प्रॉपर्टी खरीद सकते हो, तो उसे हम बोलते हैं आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट। तो इसमें क्या आ जाएगा आपका? Firm account, limited company account, education institution account, cooperative society account. मतलब राम सेंसन, बड़ी बार आपने पढ़ा होगा, ये फर्म का नाम है, तो ये कौन सा अकाउंट आएगा? Artificial personal account. Mohan corporation, तो ये कौन सा अकाउंट आएगा? Artificial personal account. अगर तो सिर्फ मोहन ही है, अगर उधर सिर्फ मोहन ही लिखा है तो वो आपका आएगा नेचुरल पर्सन। लेकिन अगर मोहन कोई कंपनी का नाम है, मोहन कॉर्पोरेशन है, मोहन लिमिटेड है, तो उसकी जगह हम क्या लगाएंगे? Artificial personal account. तो ये कौन सा अकाउंट गिना जाएगा? Artificial personal account. थर्ड आपका आता है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट। दो पढ़ लिए, एक नेचुरल, एक आर्टिफिशियल, अब एक आता है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट। तो रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट क्या होता है? ये किसी ग्रुप ऑफ पर्सन्स को रिप्रेजेंट करता है।
ये क्या करता है? किसी ग्रुप ऑफ पर्सन्स को रिप्रेजेंट करता है। फॉर एग्जाम्पल, आप अब जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, फॉर एग्जाम्पल हम ले लेते हैं टाटा कंपनी, आप ले लो जियो कंपनी। ऑब्वियसली बात है टाटा कंपनी में हजारों एम्प्लॉय होंगे, हजार भी मैं मेरे हिसाब से कम बोल रहा हूँ, बड़े इससे भी ज़्यादा होंगे। किसी का नाम राम होगा, किसी का नाम मोहन होगा, किसी का नाम श्याम होगा। अब आपने इनको सैलरी पे की, अब आपने इनको क्या की, सैलरी पे की, क्या आप उसके लिए हजार एंट्री पास करोगे? नहीं भाई, उसके लिए आप सिर्फ और सिर्फ एक एंट्री पास करोगे, salary account debit to cash. मैंने सैलरी दे दी, मुझे कोई लेना देना नहीं है कि मैंने राम को सैलरी दे दी है, श्याम को दे दी है, मोहन को दे दी है, मेरा काम था मैंने सैलरी दे दी, तो वो आपका हो जाता है रिप्रेजेंटेटिव अकाउंट। और रिप्रेजेंटेटिव में आपने याद रखने हैं जो मैंने आपको चार बताए थे वो इंपॉर्टेंट है, इसके रिलेटेड आपको MCQ आ सकता है। That is prepaid expenses, outstanding expenses, ठीक है, आपका accrued income, income received in advance, ये चारों के चारों आपके रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट है। आपने ये चीज याद रखनी है क्योंकि ये उस ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बड़े से कह रहे होंगे सर प्रीपेड एक्सपेंसेस तो एक्सपेंस है, लेकिन मैं बता दूं ये एक्सपेंस नहीं है, ये उस ग्रुप ऑफ पर्सन को रिप्रेजेंट कर रहा है जिन्हें हमने अभी पैसा देना है। पैसा दिया तो नहीं है ना, जितनी देर नहीं दिया तब तक हमारा वो खर्चा नहीं है, तो इसलिए इसको हम कहेंगे एक ग्रुप है, ये एक रिप्रेजेंटेटिव है, तो उस कारण हम इसे क्लासीफाई किसमें करेंगे, ग्रुप और रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट में। अब आगे बढ़ते हैं, आगे है आपका सेकंड आपका आता है इम्पर्सनल में कौन सा आता है सेकंड, होप की पर्सनल अकाउंट क्लियर होगा, नेचुरल आर्टिफिशियल रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल। जो नोट्स बना रहे हैं वो अच्छी तरह बना लीजिए ऐसे जैसे मैंने लिखा हुआ है। आगे आता है इम्पर्सनल अकाउंट, इम्पर्सनल अकाउंट में पहला कौन सा आएगा, रियल अकाउंट। तो रियल अकाउंट डील करता है जनाब आपके एसेट्स के साथ। किसके साथ डील करेगा, एसेट्स। जितने भी एसेट्स हैं उसे आप रियल अकाउंट में डाल दो। ये नहीं कि डेटर्स अकाउंट आपने रियल अकाउंट में डाल देना है। डेटर असली में आपका पर्सनल अकाउंट है। डेटर पर्सनल अकाउंट क्यों है? क्योंकि डेटर आपका कोई इंसान है ना, राम, राम तो इंसान है, पर्सनल अकाउंट में डालेंगे। इसमें कौन से आएंगे एसेट, जैसे machinery, furniture, goodwill, patent, building, land, copyright, कोई भी इन्वेस्टमेंट है, किसान विकास पत्र, post office saving, shares and debenture, ये सारे के सारे आपके एसेट है।
तो एसेट्स को हमने कहां डालना है? रियल अकाउंट में। होप की क्लियर होगा। अभी तक हमने क्या पढ़ा? पर्सनल अकाउंट में जो इंसान है, इंसान के साथ कोई फर्म है, फर्म के साथ में रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल में हम डाल देंगे prepaid expenses, outstanding expenses, income received in advance, accrued income. अब पढ़ लिया हमने रियल अकाउंट में। रियल अकाउंट में कौन से आएंगे? सिर्फ और सिर्फ एसेट्स। डेटर को नहीं डालना गलती से, debtor is your personal account, ये याद रखना क्योंकि वो एक इंसान है। आप बोलोगे सर वो तो एसेट भी है, लेकिन आपने इसमें एसेट डालने हैं टेंजिबल इंटेंजिबल, एक तरह की आपने ऐसे याद रखने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अपना लास्ट अकाउंट की बात करते हैं। लास्ट अकाउंट आपका आता है नॉमिनल अकाउंट। बड़ा easy, easiest one. Nominal account वो अकाउंट है जो डील करता है एक्सपेंस से और इनकम से, जो डील करता है एक्सपेंस से और इनकम से। तो expense, wages account, cartage account, postage telegram account, business में लाखों एक्सपेंस है, कोई एक एक्सपेंस नहीं है। बिजनेस करना आसान काम नहीं है। लोग कहते तो हैं कि बिजनेस स्टार्ट कर लो, बड़ा मुश्किल काम है। आप इधर देख सकते हो कितने एक्सपेंसेस हैं, ये सारे के सारे एक्सपेंसेस हैं। तो इसे हम किस में क्लासीफाई करेंगे? नॉमिनल अकाउंट। आपको उधर MCQ आ सकता है कि discount allowed account is which account, तो it is a nominal account. Nominal account क्यों? क्योंकि ये एक्सपेंस है। Discount received is your income, लेकिन इनकम को भी आपने किस में डालना है? नॉमिनल अकाउंट में। आपने ये चीज याद रखनी है। इसके आगे हमने रूल्स करने हैं, रूल्स में आपको बड़ी ज्यादा मदद होने वाली है। होप की क्लियर होगा। अब आगे हम थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं इन क्वेश्चंस की। मैं थोड़े से क्वेश्चंस लेके आया हूं ताकि हमें पता चल जाए कि ये कौन सा अकाउंट है, आपको मदद मिल जाए। तो ये कुछ मैं लेके आया हूं जिसमें हमने क्लासिफिकेशन करनी है पर्सनल, रियल और नॉमिनल में। तो ध्यान से समझना कैसे करनी है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इस प्रकार का कोई क्वेश्चन तो नहीं आएगा, लेकिन ये आपकी प्रैक्टिस के लिए मैं लेके आया हूं। मैं फिर से बोल रहा हूं, इसका कंसेप्ट पाओ ACCOUNTANCY का, तो आपके 30 में से 30 नंबर लाना भी दूर नहीं है। कंसेप्ट पा लिया, सब कुछ आसान हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहला पार्ट क्या कह रहा है? कैपिटल। कैपिटल आपका पर्सनल है, रियल है कि नॉमिनल है? ठीक है, कैपिटल आपका है पर्सनल अकाउंट। अब आप पूछोगे सर क्यों, तो मैं बता दूं कैपिटल क्या है। कैपिटल आपका होता है वो पैसा जो ओनर ने अपनी फर्म में लगाया है। ठीक है, तो हम हमेशा क्या लिखते हैं, हम लिखते हैं अगर समझ लो राम ने लगाया है, Ram capital account, Shyam capital account, ठीक है, साथ में नाम लगा होता है हमेशा, ठीक है, ये चीज आपने याद रखनी है। तो उस कारण कैपिटल आपका क्या है, personal account. Carriage inward, carriage inward क्या आएगा, ये एक्सपेंस है आपका, कैरेज, कैरेज का खर्चा, तो जो खर्चे होते हैं वो किसमें आते हैं, नॉमिनल में। Commission received, it is your income, तो किसमें आएगा, नॉमिनल में। परचेज, परचेज आपका है खर्चा, आपने परचेज किया कुछ तो खर्चा हुआ, तो nominal account. Outstanding wages, it is your representative personal account, लेकिन हमने वो नहीं लिखना, हमने सिर्फ और सिर्फ क्या लिखना है, पर्सनल अकाउंट। हमने अगर उन्होंने पूछा होता ये कौन सा पर्सनल अकाउंट है तो हम इधर लिखते हैं representative personal account. Building, building कौन सा अकाउंट है, building is your real account, क्यों, क्योंकि ये एसेट है। Cash, cash is your asset, asset किसमें आएंगे, रियल अकाउंट में। बैंक, ठीक है, बैंक किसमें आएगा, बैंक एक तरह का आपका जे एंड के बैंक भी हो सकता है, ठीक है, H D F C bank भी हो सकता है, तो उसका ये कौन सा बैंक है, ये आपका किसमें आ जाएगा, पर्सनल अकाउंट में। चंद्रू, चंद्रू किसी का नाम है तो ये किसमें आ जाएगा, पर्सनल अकाउंट में। होप की क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं रूल्स के लिए। आपको रूल्स के लिए सबसे पहले इनकी वो पता होना चाहिए कि ये किसको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। आगे है हमारे रूल्स। रूल्स क्या कहते हैं Journalizing के, अभी मैंने आपका बता दिया तीन अकाउंट है, वैसे तो दो हैं, दो के आगे सब डिवाइड इन्होंने किया है। तो पहला आता है पर्सनल अकाउंट का रूल। पर्सनल अकाउंट का रूल कहता है, इसे रट लो, debit the receiver credit the giver. हमने जब जर्नल एंट्री करनी है ना उसमें मदद करेगी, तब मैं आपसे पूछूंगा क्या है ये। तो पर्सनल अकाउंट का होता है formula debit the receiver credit the giver. Real account का क्या होता है जिसमें एसेट्स आते हैं, debit what comes in credit what goes out. मैं बता दूं जर्नल एंट्री में सबसे ज्यादा मदद इसकी होने वाली है। हिंदी में बोलूं तो जो आया वो डेबिट, जो गया वो क्रेडिट आपने इसमें करना है। तो रियल अकाउंट का क्या फॉर्मूला होता है, debit what comes in credit what goes out. ये रियल अकाउंट का आपका रूल आ जाता है। थर्ड आपका रूल आता है नॉमिनल अकाउंट का। नॉमिनल अकाउंट कौन सा, जिसमें आपके खर्चे और इनकम आती है, खर्चे और इनकम आती है। तो इसमें क्या होता है, debit all expenses and losses, credit all gains and profit. इसे आप लिख लो, नोट डाउन कर लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके रिलेटेड एक MCQ आया था, आपसे पूछा गया था कि नॉम, ये किस या नॉमिनल अकाउंट का मुझे एग्जैक्ट याद नहीं, नॉमिनल अकाउंट का उन्होंने शायद से रूल पूछा था या नॉमिनल अकाउंट का ये रूल दे दिया था, तो पूछा था ये कौन से अकाउंट का रूल है।
तो आपने उधर लिखना है कि ये नॉमिनल अकाउंट का रूल है। तो क्या आ जाता है पर्सनल अकाउंट का, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। पर्सनल अकाउंट का रूल है debit the receiver credit the giver. Real account का रूल है debit what comes in credit what goes out. Nominal account का रूल है debit all expenses and losses and credit all gains and profit. Hope की क्लियर होगा, ये तीनों रूल्स रट लो, बड़े आसान है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आगे जनरल एंट्री हमने करना है नेक्स्ट टॉपिक, तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा मदद करने वाली है। तो होप कि आपको आज का कंसेप्ट क्लियर होगा। आज का मेरा यही मकसद था, आप तक ये वीडियो पहुंचाई जाए और आपके दो नंबर पक्के किए जाएं। इस छोटी सी वीडियो में आपके दो नंबर पक्के हो जाएंगे अगर आप ये सारा कंसेप्ट अच्छी तरह पा लें। अगर अभी भी समझ नहीं आई, मैं आपको एक बार फिर से सजेस्ट करूंगा, आप फिर से वीडियो को रीस्टार्ट करके देख लीजिए, आपको फिर समझ आ जाएगी। कोई शॉर्ट वीडियो है, कोई बड़ी वीडियो तो है नहीं है। तो आज के लिए गाइज इतना ही रखते हैं। होप कि आपको मज़ा आया होगा, और जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप तक ऐसी सारी वीडियो पहुंचती रहे। तो आज के लिए इतना ही guys, thank you, have a good day and enjoy your day guys. और अगर अभी भी आपको कोई डाउट आप उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना, मैं उसका रिप्लाई आपका ज़रूर करूंगा अगर वो कोई जेन्युइन सा क्वेश्चन होगा।